अमरोहा लोकसभा क्षेत्र जनपद हापुड़ की गढ़मुक्तेश्वर विधानसभा जो अमरोहा लोकसभा क्षेत्र में लगती है, तो हापुड़ की दो विधानसभा मेरठ लोकसभा क्षेत्र में लगती है। अमरोहा लोकसभा क्षेत्र की बात करते हैं, पूर्व सांसद कंवर सिंह तंवर की तीसरी बार भाजपा ने अपना भरोसा जताया है। 2014 में भाजपा से अमरोहा लोकसभा क्षेत्र में कंवर सिंह तंवर ने जीत दर्ज की थी, तो वहीं 2019 में दानिश अली बसपा प्रत्याशी के सामने कंवर सिंह तंवर को हार का सामना करना पड़ा। तो वहीं भाजपा ने फिर तीसरी बार अमरोहा लोकसभा क्षेत्र में कंवर सिंह तंवर को टिकट देकर भरोसा जताया है।
2024 लोकसभा चुनाव की तैयारियां जोरों शोरों से शुरू हो गई हैं। आपको बता दें, आचार संहिता भी लगने वाली है और कहीं ना कहीं जनता के मूड की अगर बात करते हैं तो इस समय हम मौजूद हैं जनपद हापुड़ के गढ़मुक्तेश्वर विधानसभा में। और आपको बता दें, गढ़मुक्तेश्वर जो विधानसभा है अमरोहा की लोकसभा में लगती है, तो कहीं ना कहीं जो प्रत्याशी है और इस बार भाजपा ने फिर जो है कहीं तीसरी बार भी जो है कंवर सिंह तंवर है उन पर अपना जो है उम्मीद जताई है। हालांकि बता दें 2014 में जीत भी कहीं ना कहीं कंवर सिंह तंवर ने भाजपा घोषित की थी। और आपको बता दें जिस तरह से 2019 की बात करें तो 2019 में दानिश अली जो बसपा के कैंडिडेट थे उनके सामने कहीं ना कहीं चुनाव को जो है हार गए, मगर इस बार तीसरी बार भी भाजपा ने कहीं ना कहीं टिकट जो है कंवर सिंह तंवर को देकर अपना जो है भरोसा जताया। तो जनता की क्या राय है, जनता हमारे साथ है और जनता से जानकारी करते हैं इस बार जनता का जो है 2024 को लेकर क्या मूड है। क्या नाम है आपका?
अशोक यादव।
तो यादव जी, 2024 लोकसभा की चुनाव की तैयारी हो गई है, तो क्या जनता की राय है इस बार?
हम तो किसान हैं और किसान इस समय बहुत परेशान है। बॉर्डर पे भी धरना दे रहा है दिल्ली आने के लिए, अपनी मांग मनवाने के लिए, और आवारा पशुओं से बहुत भारी नुकसान है।
तो जिस तरह से आ, चुनाव को लेकर कहीं ना कहीं बीजेपी भी अपने कैंडिडेटों को उतार रही है, सपा भी उतार रही है, तो हालांकि सपा का जो कैंडिडेट है अभी क्लियर नहीं हो पाया है, तो किस तरह से इसको देखते हैं?
बस देखो, अब समाजवादी का तो कैंडिडेट है ही नहीं, कांग्रेस में है ये, जो भी आएगा पता चल जाएगा जी।
क्या नाम है आपका?
विनय कुमार मिश्रा।
तो विनय जी, 2024 की तैयारियां हो गई हैं और बीजेपी अपने प्रत्याशी को अमरोहा लोकसभा से उतार दिया है, और क्या कहना चाहेंगे इस बार?
इसमें जी भाजपा बिल्कुल पूर्ण बहुमत से भाजपा की सरकार आनी है। अब की बार चार सौ पार, बिल्कुल भाजपा की सारी सीटें भाजपा की अपना बहुत अच्छे बहुमत से भाजपा सरकार बनाएगी।
तो ऐसी क्या खास बात है भाजपा के अंदर?
मोदी।
तो मोदी को किस तरह से देखते हैं आप?
मोदी आज की तारीख में एक भगवान का रूप है जी, बिल्कुल जैसे अवतार लिया गया है कि मोदी यहाँ पर आए हैं, मोदी एक भगवान के रूप में अवतार लिया गया है और हम यही कहेंगे कि मोदी की ही सरकार बनाई जाए।
तो जिस तरह से अगर मैं कैंडिडेट की बात करूं तो जो कंवर सिंह तंवर हैं पूर्व में सांसद रह चुके हैं, अब इस बार भी कहीं ना कहीं तीसरी बार ने तीसरी बार भाजपा ने भरोसा जताया है, तो कितने उनके द्वारा विकास लोकसभा क्षेत्र में किए गए?
पूर्व में किए गए थे, और उसके बीच में कुछ खामियां आई, उन खामियों को उन्होंने दूर कर लिया है और फिर दोबारा से अपने कंवर सिंह तंवर जी बहुत अच्छे बहुमत से चुनाव जीतेंगे।
तो और भी हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, आपका क्या नाम है?
राहुल शर्मा।
तो इस बार किस तरीके से चुनाव को देखते हैं?
देखिए, हमने जो मोदी जी ने विकास किया है देश में, उसके ऊपर उसको देखते हुए जो विकास हुआ है भारत में, सड़कें, बिजली, पानी, हर तरह से, तो मोदी जी का ही हम साथ चाहेंगे और दोबारा सरकार उनकी बनवाएंगे।
तो आखिर कुछ ऐसे मुद्दे रहे हों जो कहीं ना कहीं भी पिछड़े हैं, बिछड़े हैं, उसके बारे में क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, धीरे धीरे सभी क्षेत्रों में काम हो रहा है, ऐसी बात नहीं है, धीरे धीरे परिवर्तन आएगा, एक साथ तो नहीं हो सकता।
आपका क्या नाम है?
मेरा नाम आकाश शुक्ला है।
तो क्या कहना चाहेंगे इस बार किसकी सरकार बनने वाली है?
हम तो नरेंद्र मोदी की सरकार चाहते हैं।
आखिर क्यों?
सब दिशाओं में काम करा है सरकार ने, बिजली है, पानी है, कुछ खामियां भी हैं, महंगाई की खामियां हैं, पर धीरे धीरे सब ख़त्म हो जाएगा।
तो महंगाई तो कहीं ना कहीं कांग्रेस के समय पर भी थी।
कांग्रेस के समय पे इतनी महंगाई नहीं थी जितनी इस सरकार में है, पर इस सरकार में उसके अकॉर्डिंग सुविधाएं ज़्यादा हैं।
सुविधाएं हैं इस सरकार में,
किस तरह की धरातल पे आपको सुविधाएं दिखाई दे रही हैं सरकार द्वारा?
हम रोड पे चलते हैं, रोड इतनी अच्छी बनी हुई है, जहाँ चार घंटे में पहुँचना था वहाँ डेढ़ घंटे में, दो घंटे में हम पहुँच पाते हैं।
गैस की सुविधा है।
गैस घर गैस घर घर पहुँच रही है हमारे। बिजली हमें लगभग चौबीस घंटे चौबीस घंटे में से लगभग अट्ठारह घंटे, बीस घंटे हमें बिजली मिल रही है। और हमें क्या चाहिए, एक आम आदमी को क्या चाहिए?
आपका क्या नाम है?
पंडित योगेंद्र कुमार।
तो क्या कहना चाहेंगे इस बार किसकी सरकार बनने वाली है और किस आ,
मोदी जी की सरकार बनने वाली ना।
क्यों बनने वाली है मोदी की सरकार, क्या कारण है?
है जी चार सौ से पार जाएगी अब
तो जिस तरह से लोकसभा का चुनाव है तो कहीं ना कहीं आ, किसानों की अगर बात करें तो किसानों के बारे में क्या कहना चाहेंगे?
हाँ किसान तो खैर ये थोड़ी सी दिक्कत आ रही है सो इसका भी समाधान कर लेंगे मोदी जी ऐसी बात नहीं
तो कितना विकास आ, अपने गढ़मुक्तेश्वर में सांसदों के द्वारा किया गया है,
है। सांसदों के द्वारा तो जो है अभी कोई विकास की यहाँ वो नहीं है। कंवर सिंह तंवर जी ने पहले भी जो है यहाँ वादा किया था लेकिन अब का नए सिरे से वो
फिर उसके बाद भी क्यों भरोसा जताया जा रहा है?
नहीं बस सबका उन्होंने वादा किया है फिर जनता से तो देखो जनता तो मोदी जी की बात पर जो है वोट देगी।
मतलब कुल मिलाकर बात यह है कि मोदी जी के चेहरे को ही वोट दी जा रही है, ऐसा कह सकते हैं।
मोदी जी के चेहरे को। हाँ जी हाँ ऐसी
मतलब प्रत्याशी के चेहरे को नहीं, मोदी जी के चेहरे को वोट दी जा रही है।
नहीं मोदी जी के। मोदी जी के बाद में चार सौ पार जाएगी मोदी जी के।
चार सौ पार इस बार।
हाँ इस बार चार सौ से पार जाएगी।
जनता हमारे साथ और हम जनता के बीच और चाय पर चर्चा। और यहाँ पर आपको बता दें जिस तरह से मिली जुली बात कहीं ना कहीं किसानों के मुद्दे भी लोगों ने उठाए और वहीं कहीं ना कहीं विकास की बात करें तो विकास को लेकर भी कहीं ना कहीं जनता खुश है जिस तरह से। हालांकि यहाँ बात आती है कि प्रत्याशी की, तो प्रत्याशी एक बार पहले भी रह चुके हैं, तो कहीं ना कहीं विकास के मामले में प्रत्याशी, मगर कहीं ना कहीं जनता का कहना है कि साफ तौर पर जो चुनाव है वो मोदी जी के चेहरे पर और मोदी जी को ही जनता जो है अपना दो हज़ार चौबीस में भी प्रधानमंत्री देखना चाहती है। तो कहीं ना कहीं आ, लोगों का कहना है कि कुल मिलाकर जो है बीजेपी की सरकार आने वाली है और चार सौ प्लस भी कहीं ना कहीं होने की संभावना भी लोगों के द्वारा यहाँ जताई जा रही है। कैमरा पर्सन सोनू के साथ राजकुमार शर्मा, Network10 हापुड़।